आप YouTube के लिए कितना भी अच्छा वीडियो तैयार कर लेना, कितनी भी मेहनत कर लेना, दो दिन दस दिन कितने भी दिन लगा देना, जब तक आप कैटेगरी के बारे में नहीं समझोगे उस वीडियो को YouTube पर अपलोड करने का कोई भी फायदा नहीं है। आज मैं आपको YouTube की सारी कैटेगरी समझाने वाला हूं और आप जो वीडियो अपलोड कर रहे हो उसको किस कैटेगरी में अपलोड करना चाहिए, आपको अपने चैनल का कैटेगरी कैसे सिलेक्ट करना है। देखो मेरा एक चैनल है तो मैंने अपने चैनल का परमानेंट कैटेगरी सिलेक्ट किया हुआ है, लेकिन कभी-कभी मैं अदर वीडियो अपलोड कर देता हूं तो उसका कैटेगरी मुझे अलग से सिलेक्ट करना पड़ता है। अगर मैं आपको बोलूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका कैटेगरी को लेकर एक एक डाउट क्लियर होने वाला है तो मजा ही आ जाएगा। तो एक एक कैटेगरी के बारे में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं कि किस कैटेगरी में किस तरह के वीडियोस अपलोड किए जाते हैं, तो वीडियो को ध्यान से देखना। तो अभी मैंने यहाँ पे सारी की सारी कैटेगरी आपके सामने खोल के रख दी। यूट्यूब पर बस ये कैटेगरी होती है, तो इनको समझना बहुत जरूरी है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि आपको अपने चैनल की कैटेगरी को सिलेक्ट कहां से करना है। देखो अगर आप यहां से मोबाइल से करना चाहते हो वो भी मैं आपको बता दूंगा, कंप्यूटर से करना चाहते हो वो तो मैं आपको अभी बता देता हूं। आपको यूट्यूब स्टूडियो ओपन करना है गूगल क्रोम में, ये आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हो। आपको यहाँ पे बस नीचे की तरफ एक सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, सेटिंग पर क्लिक कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे अपलोड डिफॉल्ट्स पर क्लिक करना है, मोबाइल से भी करना सिखा दूंगा, ठीक है। देन आपको यहाँ पे एडवांस सेटिंग पर क्लिक करना है। अगर यहाँ पे कैटेगरी पे नन लिखा हुआ आ रहा है तो इसका मतलब आपने चैनल का कैटेगरी सिलेक्ट ही नहीं किया। जब आप कैटेगरी सिलेक्ट नहीं करोगे तो यूट्यूब आपकी वीडियो लोगों के पास कैसे भेजेगा, बताओ ना कैसे भेजेगा। तो ये चेक करो, ये जो कैटेगरी है यहाँ पे आपको अपने चैनल का कैटेगरी सिलेक्ट करना है। अब आपको अपने चैनल का कैटेगरी क्या रखना है वो आप इस वीडियो को देखने के बाद फाइनल डिसाइड कर लोगे। ध्यान से देखो, बहुत आसान प्रोसेस रहेगा। आपको गूगल क्रोम में यूट्यूब स्टूडियो ओपन करना है। नीचे की तरफ आपको देखो सेटिंग का एक आइकन नजर आएगा, तो आपको बस इस सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा अपलोड डिफॉल्ट, जो मैंने आपको कंप्यूटर में दिखाया। तो जैसे ही आप अपलोड डिफॉल्ट पर क्लिक करोगे उसके बाद आपको यहाँ पे एडवांस सेटिंग पर क्लिक करना है। तो एडवांस सेटिंग पर क्लिक करने के बाद ध्यान से देखो यहाँ पे कैटेगरी का ऑप्शन आ चुका है, ये रहा कैटेगरी और ये मैंने आपको यहाँ पे दिखाई दिया। तो सबसे पहला कैटेगरी यूट्यूब ने यहाँ पे दिया हुआ है नन। अब नन में क्या आता है यार, ये भी तो समझना जरूरी है। यूट्यूब को यही नहीं पता कि आप क्या वीडियो अपलोड कर रहे हो। यूट्यूब आपकी वीडियो किसी के भी पास सजेस्ट कर सकता है, इस चीज का ध्यान रखना। अगर आप नन सिलेक्ट करोगे, मान लो भाई आपने मेहनत करके कॉमेडी वीडियो बनाया, अब YouTube आपकी वीडियो किसी के टेक वालों के पास भेज रहा है जिनको कॉमेडी में इंटरेस्ट नहीं है, जिनको किसी अलग ही फील्ड में इंटरेस्ट है, अलग ही प्रकार के वीडियोस देखना चाहते हैं, तो वो आपकी वीडियो पे क्यों क्लिक करेंगे? तो आपका वीडियो बनाने का कोई भी फायदा नहीं है। तो नन आपको सिलेक्ट नहीं करना है, ये फालतू समझ लो। अब यहाँ पे आ गया ऑटोज एंड व्हीकल, ये हमारा हो गया सेकंड।
अब ऑटोज एंड व्हीकल में क्या आता है, देखो आप किसी भी बाइक का रिव्यू कर रहे हो, मान लो आपकी कोई बाइक है, आप बाइक के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहे हो, या आप कंपनीज में जाते हो बाइक्स की वीडियोस बनाते हो, किसी भी वाहन की आप वीडियो बनाते हो, तो उसमें आपको ऑटोज एंड व्हीकल सिलेक्ट करना है, ठीक है, ये चीज का ध्यान रखना। अब मान लो आपका कॉमेडी चैनल है, तो यहाँ पे ये हुआ हमारा थर्ड कैटेगरी, तो आपको कॉमेडी सिलेक्ट करना है। कॉमेडी में क्या क्या आएगा, आप अमित भड़ाना के चैनल को ले लो, बीबी की वाइंस, ये राउंड टू हेल, और भी बहुत सारे चैनल्स हैं जो कॉमेडी वीडियोस बनाते हैं। अगर आपका भी कॉमेडी चैनल है या आप बनाने की सोच रहे हो तो आपको यहाँ पे कॉमेडी सिलेक्ट करना है। अब इसको परमानेंट कैसे सिलेक्ट करते हैं और किसी एक वीडियो का कैटेगरी कैसे सिलेक्ट करते हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ पे फोर्थ वाला है हमारा एजुकेशन। अब आपको एजुकेशन में क्या क्या रखना है, मान लो आप ट्रेडिंग की नॉलेज दे रहे हो या आप किसी भी फाइनेंस से रिलेटेड नॉलेज दे रहे हो, तो उसमें आपको एजुकेशन सिलेक्ट करना है, क्योंकि आप उसमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा रहे हो। मान लो आप बच्चों को क्लास पढ़ा रहे हो, आप एक टीचर हो, तो आपको यहाँ पे एजुकेशन सिलेक्ट करना पड़ेगा। देखो एक हुआ कॉमेडी और एक हुआ एंटरटेनमेंट, तो आप यहाँ पे भी मान लो आप कॉमेडी वीडियोस बना रहे हो तो उस वाली वीडियो में आप एंटरटेनमेंट भी सिलेक्ट कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसमें भी भाई मजे आ रहे हैं लोगों को देखने में, और ये भी सेम सी बात हो गई। नेक्स्ट है फिल्म एंड एनिमेशन। अब इसमें देखो कार्टून वार्टून के वीडियोस आते हैं, बच्चों बच्चों के जो वीडियोस होते हैं ना, एनिमेशन वाले वीडियोस होते हैं जिसमें two D animation, three D animation, तो इस तरह के वीडियोस आपने बहुत सारे देखे होंगे, यूट्यूब पर अपलोड रहते हैं। तो आपको ये वाला कैटेगरी सिलेक्ट करना है अगर आप एक ऐसा चैनल शुरू कर रहे हो। गेमिंग आपको पता है, आप कोई सा भी गेम खेल रहे हो, फ्री फायर खेल रहे हो, कोई सा भी गेम खेल रहे हो, तो आपको गेमिंग कैटेगरी सिलेक्ट करना है, ठीक है। अगला कैटेगरी हुआ यहाँ पे how to and style. अब देखो कुछ स्टाइल दिखाते हैं, कुछ मॉडल्स लोग होते हैं, देखो हमने कितना अच्छे कपड़े पहने हुए हैं, या आप मॉडलिंग के बारे में बता रहे हो, आप कुछ भी स्टाइल सिखा रहे हो या फैशन से रिलेटेड आप कुछ भी बता रहे हो, तो उसमें आपको ये सिलेक्ट करना पड़ेगा। अब हमारा नाइन वाला हुआ म्यूजिक। मान लो आप म्यूजिक वीडियोस करते हो, सिर्फ आप वीडियोस अपलोड करते हो म्यूजिक वाले, आपको सिर्फ गानों में इंटरेस्ट है, तो आपको म्यूजिक सेलेक्ट करना पड़ेगा, उसके अकॉर्डिंग आपका वीडियो यूट्यूब उसी तरह की ऑडियंस के पास भेजेगा। न्यूज एंड पॉलिटिक्स, मान लो आप न्यूज से रिलेटेड वीडियोस बना रहे हो या पॉलिटिक्स के बारे में बातें कर रहे हो अपनी वीडियोस में, तो यहाँ पे आप इसके बारे में सोच समझ के बोलना, और आप नॉर्मली भी वीडियोस बना रहे हो तो सोच समझ के बोलना, कैटेगरी को तो छोड़ो, अलग से भी कुछ रूल्स होते हैं अगर आप पॉलिटिक्स के बारे में बात कर रहे हो या न्यूज से रिलेटेड वीडियो बना रहे हो, जेन्युइन न्यूज होनी चाहिए। नेक्स्ट, ये वाला कैटेगरी जब सिलेक्ट किया जाता है, मान लो आप किसी के बारे में सही एडवाइस दे रहे हो, नॉन प्रॉफिट, मान लो भाई आप किसी चीज के बारे में खुलासा कर रहे हो, ठीक है, आपको कोई बता रहा है कि इस वेबसाइट से प्रॉफिट होने वाला है, आपको दूसरा बंदा बता रहा है कि नो ये नॉन प्रॉफिट है, तो आप उसमें ही सिलेक्ट कर सकते हो। वैसे इसको लोग ज्यादा सिलेक्ट करते नहीं है भाई, सिंपल सी बात है। पीपल एंड ब्लॉग्स, ये हुई भाई इंपॉर्टेंट, इसके बारे में ध्यान से समझो। अगर आप मिक्स कंटेंट अपलोड कर रहे हो, आपको पता ही नहीं कि भाई आपको अपने चैनल पर अपलोड क्या करना है, तो उसमें आप पीपल एंड ब्लॉग सिलेक्ट कर लो, क्योंकि नॉर्मली भाई जो कोई उल्टा सीधा कुछ भी कंटेंट अपलोड करता है, या तो वो पीपल एंड ब्लॉग्स पे करता है या फिर वो नन पे करता है। ध्यान रखना, इन दोनों कैटेगरी में आप मिक्स कंटेंट अपलोड कर सकते हो। पेट्स एंड एनिमल्स, आप एनिमल से रिलेटेड वीडियोस बनाते हो या उनके फूड के बारे में बताते हो, तो उसमें भी आपको ये सिलेक्ट करना है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी, आप किसी भी टेक्नोलॉजी के बारे में बता रहे हो, आपका टेक चैनल है, तो उसमें आपको ये सिलेक्ट करना है। स्पोर्ट्स, वही आपको फुटबॉल क्रिकेट के बारे में। ट्रेवल एंड इवेंट्स, आपका कोई इवेंट हो रहा है, इवेंट से रिलेटेड जानकारी देते हो, या आप ट्रेवल करते हो, कभी लद्दाख चले गए, कभी कहीं चले गए, कभी शिमला चले गए, कभी कहीं कभी कहीं, तो आप उसमें ये वाला कैटेगरी सिलेक्ट करोगे। तो अब आपको यहाँ से अपने चैनल का कैटेगरी सिलेक्ट करना है जो आपके चैनल का कैटेगरी है। मान लो भाई आप अपने चैनल पर सिर्फ गेमिंग वीडियोज अपलोड करोगे, तो यहाँ पे आओ और गेमिंग सिलेक्ट कर लो। अब आपका चैनल गेमिंग कैटेगरी का हो चुका है, अब आपको गेमिंग वाले वीडियोस ही अपलोड करने हैं। मान लो आपको बीच में कोई और वीडियो अपलोड करना पड़ जाता है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, तो उसकी सेटिंग कैसे चेंज करते हैं वो भी मैं आपको बताता हूं। तो ये करने के बाद आपको यहाँ पे वीडियो लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है हिंदी, आपको हिंदी यहीं कहीं पे मिल जाएगा। तो ये रहा भाई हिंदी। हिंदी सेलेक्ट करने के बाद आपको सेव कर देना है। फाइनली आपके चैनल का सेटिंग हो चुका है। अब वीडियो का कैटेगरी कैसे चेंज किया जाता है वो मैं आपको मोबाइल से बताता हूं। तो अभी आप ध्यान से देखो, मैं अपने वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन में हूं, तो ये मैंने एक वीडियो अपलोड किया हुआ है नॉर्मली। अब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है, पेंसिल का आइकन मिलता है। तो जैसे ही आप यहाँ पे पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करोगे, नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन मिलेगा, ध्यान से देखना, मोर ऑप्शन। तो बस आपको मोर ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ध्यान से देखो, junnu Ki TECH, ये चैनल का नाम नॉर्मली मैंने कुछ भी रखा हुआ है। तो यहाँ पे कैटेगरी सिलेक्ट होकर आ चुका है गेमिंग, क्योंकि मैंने अपने चैनल का कैटेगरी ऑलरेडी सिलेक्ट किया हुआ है। बट मेरा ये वीडियो तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है या किसी और कैटेगरी से रिलेटेड है, तो आप यहाँ पे क्लिक करके अपने चैनल का कैटेगरी सिलेक्ट कर सकते हो, साइंस एंड टेक्नोलॉजी। अब ये आपका चैनल का कैटेगरी नहीं बदला, सिर्फ आपकी वीडियो का कैटेगरी बदल चुका है। तो भाई आप अपनी वीडियो में इतनी मेहनत कर रहे हो यार, तो यूट्यूब को बताना भी तो जरूरी है कि आपके चैनल का कैटेगरी क्या है। जब तक यूट्यूब को पता ही नहीं चलेगा कि आपके चैनल का कैटेगरी क्या है, तो उस तरह की ऑडियंस के पास आपका Youtube channel की वीडियोस नहीं जाएंगी। तो अब यहाँ पे क्लिक करो, junnu Ki TECH को सब्सक्राइब कर दो। इस तरह के वीडियोस यहाँ पे मिलते रहते हैं और ये वाला वीडियो जरूर देख लेना अगर शॉर्ट्स वायरल करना चाहते हो। तो मैं आपसे मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें एंड बाय बाय।